ये कहानी अलादिन नाम के एक राजा की उपर आधारित है जो दिमाग से पूरी तरह पैदल होता है अब पूरी तरह बेवकूफ होने की वज़े से वो उपने देश में क्या क्या करनामे करता है ये हम आज की इस एक्स्प्लेनेशन में देखने वाले हैं आज मैं जिस फिल्म को एक्स्प्लेन करने वाला हूँ उसका नाम है दा डिक्टेटर और ये फिल्म 2012 में रिलीज हुई थी मूवी की शुरुवात में हमें कालपनिक देश वाडिया दिखाये जाता है वाडिया में एक बच्चे का जनम होता है जिसका नम अलादिन रखा जाता है अलादिन के जनम के बाद से ही उसकी मा को मार दिया जाता है और इसके कुछ सालों बादी उसके बाप की भी हत्या कर दी जाती है और अब सिर्फ 7 साल की उम्र में अलादिन वाडिया का राजा बन जाता है इसके बाद सीन यहीं कट होता है और हम कुछ साल बात का सीन देखते हैं जहां अलादिन अब बड़ा हो चुका है अलादिन अपने बाप की तरह ही संकी और पागल है और उसके मन में जो आता है वो वही करता है वो अपने देश में ओलंपिक गेम्स रखवाता है जिसमें वो खुद भी हिस्सा लेता है फिर गेम के दोरान अगर कोई उससे आगे निकल जाता है तो अलादिन उसे गोली मार देता है और खुद वो गेम जीट जाता है और इसी तरह वो अलम्पिक में 14 गोल मैडल जीट जाता है इसके बाद अलादिन अपने महल के बाहर आता है और अपनी प्रजा को बोलता है कि ज जल्दी ही nuclear weapon तयार कर लेंगे पर किसी पर हमला करने के लिए नहीं बलकि शांती बनाये रखने के लिए और ये बोलते ही वो हसने लग जाता है इसके बाद अलादिन अपने nuclear research center में जाता है और वहाँ पर वो अपने चाचा तामीर से मिलता है फिर वो दोनों अंदर जाते हैं अलादिन को इस बारे में कुछ याद नहीं होता पर जब वो अपने दिमाग पर जोड डालता है तब उसे याद आता है कि जब वो दो साल पहले यहाँ पर आया था तो उसने अपने scientist नदाल को मरवा दिया था आप फिल्म वापस प्रजेंट में आती है और एक scientist अलादिन क अपनी security के लिए सिर्फ लड़किया ही रखता है ताकि बाद में वो उन्हें बजा सके फिर जब अलादिन अपनी कार से बाहर निकलता है तब ही वाँ एक आदमी आकर उसे गोली मार देता है पर बाद में हमें पता चलता है कि यह आदमी अलादिन नहीं बल्कि उसका duplicate था दरसल अलादिन हमेशा ही अपने साथ एक duplicate रखता है ताकि जब भी उस पर हमला हो तो हमेशा उसका duplicate ही मारा जाए अलादिन दिमाग से इतना चूतिया होता है कि वो अपनी duplicate की लाश को उठने के लिए बोलता है और फिर जब वो लाश नहीं उठती तो अलादिन अपने अं अमीर ही मरवाना चाते हैं ताकि वाडिया की पूरी सत्ता उनके हातों में आ सके इसके बाद ये लोग अलादिन के हमशकल को ढूड़ना शुरू करते हैं और उन्हें एक आदमी मिल भी जाता है जो बिल्कुल अलादिन की तरह दिखता था पर ये आदमी भी अलादिन की त पोटोस देखते हैं जिनके साथ अलादिन अब तक पलंग तोड़ चुका है फिर अगले दिन जब अलादिन वीडियो गेम खेल रहा होता है तब ही वहाँ पर उसके चाचा तामीर आते हैं और उसे बोलते हैं कि तुम्हें अमेरिका जाकर अपने परमाणू हतियार बनाने के बारे में उन्हें सफाई देनी होगी और अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो वो लोग अपनी फोच को यहां बेचकर वाडिया पर कबजा कर लेंगे अब यह सुनकर अलादिन डिसाइड करता है कि वह अमेरिका जाएगा फिर अलादिन अमेरिका आ जाता है और अमेरिका के लोग सडकों पर उसके खिलाफ नारे लगाते हैं दरसल अमेरिका के लोग चाते थे कि वाडिया में डेमोग्रेसी हो और कोई भी बेवकूफ और पागल राजा उन पर अत्याचार ना करे इसके बद अलादिन अपने सिक्यूरिटी हेड से मिलता है जिसका नम क्लिटोन होत और वो अलादिन को बिल्कुल भी पसंद नी करता था फिर जब रात को अलादिन अपने होटल में सो रहा होता है तब ही वहां पर क्लिटोन आता है और वो उसको किड्नैप कर लेता है वो उसे एक टॉर्चर रूम में लेके जाता है और वहां पर वो अलादिन को अपने हति और वहाँ से भाग जाता है अब अलादिन की दाड़ी कड जाने की वज़ए से कोई भी उसे बाचान नी सकता था फिर अगले दिन अलादिन उसी जगह जाता है जहां पर उसे भाशंड देना था तब ही वह वह वहाँ पर देखता है कि उसका हमशकल उसके चाचा तामीर के साथ वहाँ पर भाशन देने के लिए जा रहा है और अब अलादिन ये सब देखकर समझ जाता है कि ये सारा खेल उसके चाचा तामीर का है अब अलादिन को बहुत ज़दा गुसा आ जाता है और वो रेलिंग तोड़ कर अंदर जाने की कोशिश करता है पर तबी सिक्योरिटी उस पर हमला कर देती है और वो नीचे गिर जाता है तबी वहाँ पर जोई नाम की एक लड़की आती है और वो उसे स्कूटी पर बिठा कर वहां से ले जाती है इसके बद जोई उसे अपनी दुकान पर लेके जाती है जहांपर वो काम करती थी जोई अलादिन को कुछ कपड़े देती है और उसे पूछते है कि क्या तु मेरी दुकान पर काम करोगे पर इस पर अलादिन उसे बोलता है कि मैं चूतियों के साथ काम नहीं करता और ये बोलकर वो वहां से चला जाता है अब अलादिन सडकों पर भटक रहा होता है और तभी वहां उसे नदाल दिखता है जिसे उसने कई सालों पहले मरवा दिया था अलादिन नदाल को जिंदा दिखकर हैरान हो जाता है और वो उसका पीछा करने लगता है पीछा करते वे अलादिन एक बार में पहुंच जाता है जहां पर सिरिफ वो ही लोग आते थे जो अलादिन से नफरत करते थे तब ही वहाँ पर काम करने वाला एक आदमी अलादिन को पैचान लेता है और वो सभी को बता देता है कि ये अलादिन है दरसल उस बार में जितने भी लोग थे उन सभी को अलादिन ने मरवा दिया था पर उन में से कोई भी मरा नहीं था और वो सब भाग कर अमेरिका आ गए थे इसके बाद वो सभी अलादिन को पकड़ लेते हैं और उसे मारने की कोशिश करते हैं वो अलादिन को टपकाने ही वाले होते हैं कि तभी महाँ पर नदाल आ जाता है और उन सभी को बोलता है कि ये मेरा कजन है दरसल यहाँ पर नदाल ने अलादिन को पहचाल लिया था इसके बाद नदाल उससे पूछता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो तो अलादिन उसे बताता है कि उसके चाचा तामीर ने उसे धोका दिया और वो वाडिया पर कबजा करना चाते हैं फिर अलादिन नदाल को बोलता है कि तुम्हें मेरी हेल्प करनी होगी जिसपर नदाल मान तो जाता है पर वो उसे बोलता है कि मुझे मेरी नौकरी वापस चाहिए जिस पर अलादिन भी मान जाता है फिर अगले दिन अलादिन और नदाल उस होटल के पास जाते हैं जहां पर अलादिन का हम शकल रहता है तब ही मापर अलादिन जोई को देखता है और उसे छुपने लगता है फिर नदाल उसे पूछता है कि तुम ऐसा क्यों कर रहे हो तो अलादिन उसे बताता है कि मुझे वो लड़की बिलकुल भी पसंद नहीं है जिसपर नदाल उसे बोलता है कि अगर तुम इस लड़की को जानते हो तो उसकी मदद से हम इस होटल में आसानी से पहुंच सकते हैं अब अलादिन ना चाते वे भी जोई की शॉप में काम करने लगता है पर वहाँ पर वो ढंक से काम करने की बज़ए सबी चीजों को बिगार देता है फिर अलादिन को नदाल का कॉल आता है और वो उसे बताता है कि मैंने सारा प्लैन बना लिया है हम कैंटीन के सामान के बहाने से उस होटल में जाएंगे और वहाँ पर नकली अलादिन को हटा कर उसकी जगह असली अलादिन को ले आएंगे अब अलादिन को ये प्लैन अच्छा लगता है और इसके साथ साथ उसे धीरे धीरे जोई भी पसंद आने लगती है जिसकी वज़े से वो शॉप में अच्छे से काम करने लग जाता है और वो उसकी शॉप का पूरा नक्षा ही बदल देता है फिर एक दिन शॉप में एक औरत को लेबर पेन होने लगता है और उस समय इतना वक्त नहीं था कि उसे हॉस्पिटल ले जाये जा सके अब अलादिन को पता नहीं होता कि डिलिवरी कैसे करवाई जाती है पर फिर भी वो उस औरत की सक्सेस्फुल डिलिवरी करवा देता है अब ये देखकर जोई भी अलादिन से इंप्रेस हो जाती है और उसे उससे प्यार हो जाता है फिर जोई अलादिन को बोलती है कि वो उपनी पूरी जिंदगी उसके साथ बिताना चाती है पर इससे पहले अलादिन उसे बोलता है कि मैं तुमें कुछ बताना चाता हूँ और फिर वो जोई को अपनी सच्चा ही बता देता है अब सब कुछ सच जानने के बाद जोई उससे बहुत गुसा हो जाती है और वो उसे वहाँ से जाने के लिए बोलती है फिर अलादिन जब सडकों पर घूम रहा होता है तो वो टीवी पर देखता है कि वाडिया के लोग उसके जाने से बहुत ज़दा खुश है और वो अपने देश में डिक्टेटरशिप नहीं चाते अब यह सब देखकर अलादिन को लगता है कि शायद उसे कोई भी पसंद नहीं करता इसलिए वो डिसाइट करता है कि वो अपनी जान दे देगा फिर वो एक पूल से कूट कर अपनी जान देने ही वाला होता है कि तभी मपन नदाल आ जाता है और उसे समझाने लगता है अब अलादिन भी नदाल की बात को मान जाता है और वो अपने मरने का प्लैन कैंसिल कर देता है फिर अगले दिन अलादिन नदाल के साथ मिलकर बहुती मुश्किल से उस होटल के कमरे में चला जाता है और वहाँ पर वो नकली अलादिन को भगा कर खुद उसकी जगे ले लेता है इसके बाद अलादिन उस मंच पर जाता है जहां पर आज वाडिया का नया सविधान पड़ा जाना है इसी दोरान अलादिन उस पेपर को फार देता है जिसमें लिखा था कि वाडिया में अब डेमोक्रेसी चलेगी फिर अलादिन ये बोलने ही वाला होता है कि वाडिया में हम अमीर अलादिन पर गोली चला देता है अब वो गोली अलादिन को लगने ही वाली होती है पर तब ही वहां पर उसका हमशकल आ जाता है और वो गोली उसको लग जाती है इसके बद अलादिन जोई को भी अपने साथ वाडिया ले जाता है और उसके साथ शादी कर लेता है वो सुनकर अलादिन को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और वो जोई को भी मरवाने के लिए बोल देता है और कुछ इसी तरह से ये फिल्म यहीं खत्म हो जाती है